अस्सलामुअलैकुम। रेसिपी हब में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ crispy prawn fry, जिसके लिए मैंने यहाँ पे 500 ग्राम्स प्रॉन लिए हैं। इसे मैंने अच्छे से वॉश करके डीवेन कर लिया है। इसी के साथ साथ यहाँ पे मैंने हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर लिया है, एक टीस्पून मैंने ब्लैक पेपर पाउडर लिया है। यहाँ पे मैंने सनफ्लावर ऑयल लिया है फ्राइंग के लिए। एक नींबू का रस मैंने यहाँ पे लिया है। यहाँ पे मैंने कुछ करी लीव्स और कोरिएंडर लीव्स को चॉप कर लिया है। यहाँ पे मैंने एक टेबलस्पून गार्लिक पेस्ट और एक टेबलस्पून जिंजर पेस्ट लिया है। Turmeric powder, coriander powder, salt, एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर यहाँ पे मैंने लिया है, दो टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे एक रंग बहुत अच्छा आएगा, और एक टेबलस्पून जितना राइस फ्लावर भी मैंने यहाँ पे लिया है। और साथ ही साथ यहाँ पे मैंने क्रश्ड ब्लैक पेपर भी लिया है। सबसे पहले हम प्रॉन्स को मैरिनेट करेंगे। तो यहाँ पे मैं इसमें सबसे पहले स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दूंगी। इसी के साथ हाफ टी स्पून इसमें टर्मरिक पाउडर ऐड कर दूंगी। एक टीस्पून यहाँ पे मैं कोरिएंडर पाउडर ऐड कर रही हूँ। जो कश्मीरी लाल मिर्च हमने ली थी वो भी मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। अब यहाँ पे मैं इसमें हाफ टी स्पून गरम मसाला ऐड कर दूंगी। ब्लैक पेपर पाउडर भी मैं ऐड कर दूंगी। मैं यहाँ पे ब्लैक पेपर पाउडर भी ऐड कर रही हूँ और क्रश्ड ब्लैक पेपर भी इसमें ऐड करूँगी। जिंजर गार्लिक पेस्ट भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। जो कटा हुआ धनिया और करी पत्ते हैं वो भी मैं इसमें ऐड कर दूंगी। लेमन जूस, इन सारी चीज़ों को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारे मसालों को हम इस प्रॉन्स के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे, कंबाइन कर लेंगे, ताकि इसका फ्लेवर जो है प्रॉन्स में अच्छे से रच बस जाए। अब यहाँ पर इसमें हम बाइंडिंग एजेंट्स जो है वो ऐड कर देंगे। जो कॉर्नफ्लावर हमने लिया था वो मैं यहाँ पे इसमें ऐड कर दूंगी और साथ ही साथ राइस फ्लावर भी इसमें हम ऐड करेंगे। इससे बाइंडिंग भी बहुत अच्छे से हो जाती है और फ्राई करते वक्त ये बहुत ही ज़्यादा crispy fry होकर तैयार होते हैं। इसे भी हम अच्छे से प्रॉन्स के साथ मिक्स कर लेंगे।
तो यहाँ पे हमारे प्रॉन्स बिल्कुल रेडी हैं। अब फाइनली हम इसमें क्रश्ड ब्लैक पेपर ऐड करेंगे। इससे भी टेस्ट जो है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। अब हम इसे क्लिंग फिल्म से जो है इस तरह रैप करके तकरीबन थर्टी मिनट्स के लिए मैरिनेट होने देंगे। अगर आप ज़्यादा देर रखना चाहते हैं तो भी कोई बात नहीं, लेकिन थर्टी मिनट्स भी काफ़ी हैं। अब यहाँ पे थर्टी मिनट्स हो चुके हैं, मैंने ऑयल को जो है गर्म करने के लिए रख दिया है और ऑयल जैसे ही गर्म होगा हम इसमें प्रॉन्स को फ्राई करेंगे। मैं यहाँ पे प्रॉन्स को जो है शैलो फ्राई ही कर रही हूँ। तो धीमी आंच पर हम इस प्रॉन्स को तकरीबन सिक्स टू सेवन मिनट्स तक एक एक साइड पकाएंगे। साथ ही साथ मैं यहाँ पे कुछ करी लीव्स ऐड कर रही हूँ एक एक्स्ट्रा फ्लेवर के लिए और अच्छे अरोमा के लिए। तो सिक्स मिनट्स के बाद मैं इसे फ्लिप कर रही हूँ। दूसरी ओर भी हम इसे फाइव टू सिक्स मिनट्स के लिए अच्छे से कुक कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारे प्रॉन्स बिल्कुल रेडी हैं। इसे बहुत ज़्यादा ओवर कुक करने की ज़रूरत नहीं है, ये झटपट बनकर तैयार हो जाते हैं। हम इसे ओवर कुक अगर करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा रबरी टेक्सचर के हो जाएंगे। तो हमारा crispy prawn fry बिल्कुल रेडी है। आप इसे एक स्टार्टर के तौर पर या किसी भी करी और राइस के साथ साइड डिश के तौर पर आप सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही डिलीशियस लगता है खाने में। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ आप लोगों से एक नई वीडियो के साथ। Thank you.